वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज हम बात करेंगे कि पत्नी का 125 CrPC का केस पूर्ण रूप से हुआ Dismiss. तो आइए जानते हैं कैसे। ये मामला ऐसा था कि हस्बैंड और वाइफ की शादी हुई और पति अपनी पत्नी को शादी के बाद घर ले आया और कुछ समय बाद वाइफ ने अपने हस्बैंड के ऊपर हरासमेंट के एलिगेशन लगाए और फिर वाइफ अपने मायके में जाकर रहने लगी। वाइफ ने 125 CrPC का केस अपने हस्बैंड के खिलाफ फाइल कर दिया और उस केस में मेंटेनेंस की मांग करी और साथ ही बताया कि उसके पेरेंट्स मजदूर हैं और हस्बैंड बीस हज़ार रुपये सैलरी लेता है। अब मैजिस्ट्रेट कोर्ट ने वाइफ की इस पिटीशन को खारिज कर दिया। इस पिटीशन को खारिज इसीलिए किया गया क्योंकि 125 क्लोज 4 CrPC के अंदर 125 क्लोज 4 CrPC ये कहती है कि अगर आपने कभी अपनी पत्नी से डोरी की मांग नहीं करी, उसको हरेस नहीं किया और पत्नी मायके में चली गई और आपके बुलाने पर भी घर नहीं आ रही, तो ऐसे में 125 CrPC के तहत मेंटेनेंस नहीं मिलेगा। इस बेस पर मैजिस्ट्रेट ने ये पिटीशन खारिज की थी। उसके बाद वाइफ ने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के पास इस ऑर्डर को रिवर्स कर दिया। उसके बाद हस्बैंड छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट में आया और छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने जब ये मामला देखा तो उन्होंने भी यही कहा कि जो कोर्ट ने ऑर्डर किया है वो सही है। यदि हस्बैंड साबित कर दे कि हस्बैंड ने कुछ गलत नहीं किया और वाइफ बिना किसी कारण के मायके में चली गई है और बुलाने पर भी वापस नहीं आ रही, तो वो मेंटेनेंस पाने की हकदार नहीं है। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।